हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कृष्ण कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel computer gyan book. स्वागत है आपका हमारे इस प्यारे से YouTube channel में। दोस्तों आज आपके लिए मैं वीडियो लेके आया हूं rscit, patwari exam, clerk exam, जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं उन सब के बारे में जो है आज का वीडियो रहेगा। टोटल हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन रहेंगे। अगर आपको इनका पीडीएफ चाहिए तो आप हमसे पीडीएफ ले सकते हैं टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे हमारा जो है चैनल है computer gyan book के नाम से, तो वहां पे आपको ज्वाइन कर लेना है, जो कि आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों टोटल क्वेश्चन हमारे रहेंगे ट्वेंटी और इससे पहले भी मैंने वीडियो डाले हुए हैं तो वो आप देख सकते हो, आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा और बाकी आपको वीडियो के अंदर बताते चलेंगे। तो दोस्तों कुछ मैंने पहले से रेडी किए हुए क्वेश्चन है और आज हम इक्यासी नंबर से शुरू करेंगे। अस्सी क्वेश्चन मैं पहले डाल चुका हूं, आज हम इक्यासी नंबर क्वेश्चन से शुरू करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आपको लगता है कि ये वीडियो किसी के काम आ सकता है तो वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो और देखते हैं पहला क्वेश्चन अपना। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने हमारा ये रहा, पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बना था? तो दोस्तों दोबारा से देख लीजिए, पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस नाम से, किस काम के लिए बना था? तो इसका आंसर हमारा होगा खेल के लिए। दोस्तों यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा खेल के लिए। दूसरा हमारा क्वेश्चन है, लैपटॉप क्या है? लैपटॉप क्या है? What is a laptop? तो दोस्तों यहाँ पे हमारा इसके अंदर आंसर दे रखे हैं प्रयोगशाला कंप्यूटर, और यहाँ पे दे रखा है छोटा हल्का कंप्यूटर, कॉम्पैक्ट निर्मित कंप्यूटर और उपरोक्त सभी। तो इसके अंदर हमारा उपरोक्त सभी आंसर आ जाएगा। देखिए दोस्तों प्रयोगशाला में भी हम इसे काम में ले सकते हैं, छोटा होता है, हल्का होता है, इसलिए हम इसे काम में ले सकते हैं और कॉम्पैक्ट निर्मित कंप्यूटर होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर कौन सा है? तो इसका आंसर हमारा आ जाएगा सुपर कंप्यूटर। नोटबुक हल्का होता है और सस्ता भी होता है, पर्सनल कंप्यूटर सस्ता होता है और दोस्तों लैपटॉप सस्ता होता है। तो ये सुपर कंप्यूटर है, ये महंगा होता है, जो सबसे बड़ा है और सबसे तेज होता है और सबसे महंगा भी होता है। सी आर ए वाई क्या है? दोस्तों ये आपको दोबारा से देख लीजिए, सी आर ए वाई क्या है? तो ये मिनी कंप्यूटर है या फिर मेन फ्रेम कंप्यूटर है या फिर माइक्रो कंप्यूटर है या फिर सुपर कंप्यूटर है। तो दोस्तों इसका आंसर आ जाएगा सुपर कंप्यूटर। नेक्स्ट हमारा है, पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषता कौन सही है?
इसके अंदर जो विशेषताएं दे रखी हैं उनमें से पर, पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर की कौन सी विशेषता है? तो दोस्तों यहाँ पे बहुआयामी दे रखा है, दुकान दुकान उपयोग दे रखा है, ये कृत्रिम वृद्धि दे रखा है, ज्यादा कीमत दे रखा है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा दुकान दुकान उपयोग। यहाँ पे आप ऐसे भी ले सकते हो घर घर उपयोग। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आ जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, बीसीसी का विस्तृत रूप है। बीसीसी जो कि जीमेल के अंदर आता है दोस्तों, तो इसका यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं best carbon copy, blind carbon copy, behind carbon copy और ब्लैंक कार्बन कॉपी। तो इसका आंसर आ जाएगा ब्लाइंड कार्बन कॉपी। इसका फुल फॉर्म होगा ब्लाइंड कार्बन कॉपी। नेक्स्ट छियासी नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में, किस पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरू हुआ? मल्टी प्रोग्रामिंग यानी एक साथ बहुत सारी प्रोग्रामिंग आप कर सकते हैं, तो ये किस पीढ़ी के कंप्यूटर में आया? तो यहाँ पे हमारा आंसर होगा तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? विश्व का, वर्ल्ड का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? तो यहाँ पे 1976 दे रखा है, 1999 दे रखा है, 1956 दे रखा है और उन्नीस सौ उन्यासी दे रखा है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा 1976। दोस्तों इनका विस्तृत रूप से एक सीरीज चलाएंगे जिसके अंदर आपको बेसिक नॉलेज दिया जाएगा, जब कंप्यूटर के अंदर कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं, कौन से पीढ़ी में कौन सा कंप्यूटर आया, ये सब बातें जो है इसके लिए हम वीडियो बना रहे हैं, सीरीज वाइज स्टार्ट होने वाले हैं। तो आप हमें फॉलो कर लीजिए और जो है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर का क्या नाम है? भारत में पहला कंप्यूटर बनाया गया उसका क्या नाम रखा गया? तो यहाँ पे आंसर है बुद्ध, आर्यभट्ट, सिद्धार्थ, अशोक। तो इसका आंसर हमारा होगा सिद्धार्थ। पहला जो कंप्यूटर बना था उसका आंसर हमारा सिद्धार्थ होगा। अबेकस का आविष्कार किस देश में हुआ? जापान, रूस, चीन, अमेरिका। तो हमारा आंसर होगा चीन। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो rajasthan police, patwari, क्लर्क वगैरह की जितनी भी एग्जाम होती हैं, सरकारी एग्जाम्स, गवर्नमेंट एग्जाम्स, उनके अंदर ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन आपके आते हैं और rscit के अंदर भी पूछे जाते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट है नाइन्टी क्वेश्चन, IMAC एक प्रकार है। IMAC किस प्रकार का है, क्या है और किस प्रकार का प्रकार है? तो यहाँ पे हमारा है मशीन, नेटवर्क, मॉडेम, प्रोसेसर। तो हमारा आंसर आ जाएगा मशीन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सर्वप्रथम एनालिटिक इंजन का निर्माण करने किसने किया? सर्वप्रथम एनालिटिक इंजन का निर्माण किसने किया? यहाँ पे किसने किया था आएगा, ये थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक हो गया। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा हमारा चार्ल्स बेबेज।
बाकी ये सब हैं, इनको जो है सीरीज वाइज जब चलेंगे अपने वीडियोस तो उसके अंदर आपको पता चल जाएगा ये जी ए जी ए के ने क्या किया था, एवा लवलेस ने क्या किया था, तो इनका जो है आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट है हमारा प्रश्न 92, सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई थी? सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई थी? तो यहाँ पे हमारा देख लेते हैं ऑप्शन, 1950 ईस्वी, 1965 ईस्वी, 1946 ईस्वी और 1960 ईस्वी। तो हमारा आंसर आ जाएगा 1946 ईस्वी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? डिजिटल कंप्यूटर जो होता है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यहाँ पे हमारा आंसर देखेंगे, पहला है लॉजिकल, दूसरा है ताप, तीसरा है मापन और चौथा है विद्युत। तो हमारा आंसर आ जाएगा ताप। नेक्स्ट हमारा है डगलस सी इंजेलबर्ट ने स्टैनफोर्ड रिसर्च लेबोरेटरी में माउस का आविष्कार कब किया? दोस्तों देख लीजिए, इसमें दो क्वेश्चन बनते हैं कि माउस का आविष्कार किस लेबोरेटरी में किया गया, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा आंसर स्टैनफोर्ड रिसर्च लेबोरेटरी। और कब किया गया तो इसका आंसर हम इनमें देख लेंगे, 1980, उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ पचानवे और 1977। तो हमारा आंसर होगा 1977। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है कंप्यूटर में माउस के नीचे रखी स्लेट को क्या कहते हैं? यानी आप जो माउस यूज लेते हो उसके अंदर जो माउस के नीचे जो रखी होती है स्लेट, उसको क्या बोलते हैं? तो हम यहाँ पे आंसर लगा देंगे माउस पैड। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है डेटा किस रूप में होता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर दे रखे हैं केवल लिखित में, लिखित, अलिखित, ब व स दोनों। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा द, यानी लिखित और अलिखित दोनों के दोनों रूप में डेटा होते हैं हमारे। 97 क्वेश्चन है कंप्यूटर तथा मानव का संपर्क किसके माध्यम से होता है? कंप्यूटर तथा मानव का संपर्क यानी कंप्यूटर से मानव का संपर्क किस माध्यम से होता है? तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा इनपुट व आउटपुट के द्वारा, यानी मानव जो है इनपुट देता है और फिर आउटपुट उसको कंप्यूटर से मिलता है। इस इनपुट और आउटपुट के जरिए जो है कंप्यूटर का जो है संपर्क मानव के साथ होता है। प्रश्न 98 है सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है तो हार्ड कॉपी क्या है? यानी सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है तो हार्ड कॉपी क्या होगी? कंप्यूटर के प्रिंटेड पुर्जे, कंप्यूटर भौतिक पुर्जा, आउटपुट, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा आउटपुट। ओसीआर का पूर्ण रूप क्या होगा? ओसीआर जो होता है उसका पूर्ण रूप क्या होता है? Optical CPU recognition, optical character recognition. यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा ब, ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्निशन। फिर यहाँ पे हम नेक्स्ट पे चलते हैं। 100 क्वेश्चन है, पेंट में प्रारूप पिक्चर को सुरक्षित नहीं कर सकते, यानी कौन से फॉर्मेट में हम उसको सुरक्षित नहीं कर सकते, सेव नहीं कर सकते। जेपीजी इसमें हम कर सकते हैं, बीएमपी में कर सकते हैं, पीएनजी में कर सकते हैं, एवीआई में नहीं कर सकते, ऑडियो वीडियो इंटरफेस में हम नहीं कर सकते। तो दोस्तों इसका आंसर हमारा द आ जाएगा। एवीआई की फुल फॉर्म होती है ऑडियो वीडियो इंटरफेस। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर आपको इसी टाइप के वीडियो, कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों हमारी सीरीज चलने वाली है बेसिक कंप्यूटर की, थ्योरी की सीरीज चलेगी, तो उसके अंदर जो है आपके बहुत सारे क्वेश्चन जो है बनेंगे और बहुत सारे वीडियोज आपको बना करके डालने वाले हैं हम। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए आपका अपना प्यारा यूट्यूब चैनल computer gyan book. और दोस्तों इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक पेज पर अगर आपने हमें फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए, क्योंकि वहां पे मैं नोटिफिकेशन डालता रहता हूं। तीनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वन बाय वन चेक कर सकते हो। और फेसबुक पेज को आपको लाइक कर लेना है, फेसबुक पेज हमारा इसी नाम से है computer gyan book. इंस्टाग्राम भी हमारा computer gyan, gyan book नाम से ही है और हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्ञान बुक नाम से ही है, computer gyan book नाम से ही हमारे तीनों अकाउंट हैं। तो आप वहां पे जाकर के फॉलो कर सकते हो, चेक कर सकते हो इनको और आप जो है अपनी राय हमें दे सकते हो। तो दोस्तों अभी के लिए थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जल्दी आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।